हेलो फ्रेंज वेल्गा माई यूट्यूब चैनल फॉलो इस्टड़ी फ्रेंज रेल्वे ग्रूब डी एक्जाम लगातार अभी चल रहे हैं लेकिन फर्स्ट फेज और सेकेंड फेज का एक्जाम खत्म हो चुका है पूरी तरीका से तो फर्स्ट फेज में जितने भी जो ना दे थे मैंने पहले आपको वीडियो बना के दे रखा है कौन-कौन से जोन का कितना सब्सक्राइब कर लिजिएगा सभी एक्जाम के ओफिसियल एनालसिस और ओफिसियल नोटिस और जीके जीये से समय वीडियो पाने के लिए तो चलिए बात करते हैं नौर से सेंट्रल एलवे अलाहाबाद की एक्सपेक्टिट कटाब 2022 की ग्रूब डी की सबसे पहले हम बात करते हैं नौर सेंट्रल एलवे अलाहाबाद में कुल कितनी वेकेंसी है ग्रूब डी की तो देखें वेकेंसी है ग्रूब d में 473 यानि 47 30 यहां पर वेकेंसी है जितने पर आपको फाइनल सेलेक्षिन नेना यानि इतने ही सब्सक्राइश का फायनल सेलेक्षिन होगा पिझुजीकल एक जान्मियसन के बाद जो भी इस más qid एस्टिएंट यहां पर फैल कर जाएंगे हाला कि देखिए for p.e.t के लिए तींगुना एस्टिएंट लिया जाएगा रेलवे की तरफ से तो 4730 यहां पर multiply करेंगे आप 3 से तो 14190 को यहाँ पे PT के लिए लेना है तो PT के लिए हम बात करें कितना आपका यहाँ पे cut-off जा सकता है 14190 में यहाँ पे आप एक हो सकते हैं और इसके बाद final selection 4730 यहाँ से जो भी student चटेंगे यहाँ दूना student यहाँ पे चट जाएंगे जो एक गुना बचेंगे यहाँ यहाँ पे final selection ले पाएंगे तो हम बात करेंगे PT के लिए कितना आपका cut-off जा सकता है यानि कि 14190 यहाँ पे जितने भी आएंगे उनमें से आप एक हो सकते हैं अगर आपका इतना नंबर आ रहा है तो जाएंगे नौर्ट सेंटर लिल्वा अलाहाबाद अन्रिजर्ब यानि जनरल कटेगरी के अगर हम बात करें तो अगर आपके cut-shot के 1 by 3 negative marking है अगर cut-pit के आपका 64 से 66 नंबर के बीच अगर आपका रामाक्स बन रहा है तो आपका selection maximum है 100% आपकी चांसे से के PT के लिए आप selection हो सकते हैं OBC के लिए अगर हम बात करें तो 60 से 63 नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो आप selection हो जाएगा आपका SC कटिगरी के अगर हम बात करें तो 53 से 55 यानि 35 से 55 नंबर अगर आपके आ रहे हैं तो आपका selection निश्चित रूप से हो जाएगा SC कटिगरी के अगर हम बात करें तो 48 से 52 और EWS की अगर हम बात करें तो 55 से 60 के बीच में अगर आपके नंबर आ रहे हैं तो आपके PT यानि फिजिकल एक्जामसान टेस्ट के लिए आपका selection निश्चित रूप से हो जाएगा वही अगर हम बात करें अटेंडेंस की कुछ सिप्टों में अटेंडेंस भी वैरी करेगा और कुछ सिप्टों में moderate level का paper आ रहा है या फिर moderate to tough level का paper आ रहा है तो उस पे भी plus या फिर minus दो नंबर आप लेकर चलिएगा इन सभी cutout में वही अगर हम बात करें final selection की यानि कि देखिए आपको मालूम ही railway ने rule change कर दिया गया है railway के तरफ से change कर दिया गया है rule कि one is to one यहाँ पे ratio में ही बुलाया जागा यानि कि जितने seat हैं उतने ही student को यहाँ पे DV के लिए बुलाया जाएगा तो final selection के लिए आपके कितने नंबर होना चाहिए तो इतना नंबर तो यह PT के लिए इससे अगर आपके minimum 3 और तीन से लेके 5 नंबर अगर आपके ज्यादा है तो आपके selection के chances maximum है यानि 2022 में नौर सेंटर लिलवे अलहाबाद से अगर आप हैं इससे अगर आपके 3 से 5 नंबर इससे अगर आपके 3 से 5 नंबर ज्यादा है तो आपका selection 100% chances है कि आपके 2022 में नौर सेंटर लिलवे अलहाबाद में आप एक सीट पकी कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही आने वाली सभी वीडियो की official update नोटिस पाने के लिए अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से subscribe को लिजेगा subscribe के बगल में जो bell icon का निशाने ने घंटे का उससे भी click करके all का option जरूर से रट करें ताकि जब भी हम कोई अगली वीडियो upload करें उसका notification सबसे पहले आपको लो मिले मिलते हैं अपने अगले वीडियो में have a nice day